आई बीरज में होली रे रसिया। सो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं होली स्पेशल नमकीन चार तरह की, चार डिज़ाइनों में हम बनाएंगे। आप होली पे नहीं, दिवाली पे भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितने क्रंची बने हैं। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात यह है कि हम एक मिक्सचर से ये चारों तरह की चार डिजाइंस के हम नमकीन बना के और रेडी करेंगे। ये देखिए, होली हो चाहे दिवाली हो या फिर कोई भी त्यौहार हो, आप इसे इजीली बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये काजू डिज़ाइन से देख देख सकते हैं, देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसे ही हम ये matthri टाइप में बनाए हैं, देख सकते हैं। ये भी काफ़ी क्रंची होते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। होली पे आपने हर घरों में देखा होगा, ये स्नैक्स हमेशा अवेलेबल होते हैं। ये देखिए, ये भी बहुत क्रंची है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप मैदा लिया है, देख सकते हैं। और दो कप मैदे के हिसाब से मैंने यहाँ पे एक चम्मच अजवाइन लिया है। ये पेट के लिए बहुत अच्छा होता है, डाइजेस्ट करता है। और स्वाद के अनुसार नमक ले लेंगे। और दो कप मैदे के हिसाब से मैंने आधा कप यहाँ पे मेल्टेड घी लिया हुआ है, देख सकते हैं। थोड़ा सा मैंने रख लिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर कम लगेगा तो हम और ऐड कर लेंगे। और इसे अच्छे से मैंने देखिए मिक्स किया है। उसके बाद से कम लगा मुझे तो थोड़ा मैंने और डाल दिया, जो कि जो कि मैंने बचा के रखा था। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद ये देखिए मुट्ठी बांध के इसको देखेंगे कि ये बाइंड हो रहा है कि नहीं, देख सकते हैं। ये अच्छे से एक मुट्ठी जैसा बंध जा रहा है। अगर आपको लगे कि मुट्ठी जैसा नहीं बन रहा है तो थोड़ा सा घी आप उसमें और ऐड करें। अगर आपको मिक्सचर थोड़ा गीला ज़्यादा लग रहा है तो उसमें मैदा ऐड करें। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका टाइट डो तैयार करेंगे। सॉफ्ट आपको डो बिल्कुल तैयार नहीं करना है। अगर सॉफ्ट डो तैयार करते हैं आप तो जो आपके मट्ठी या फिर काजू वाला जो शेप दे रहे हैं, कोई भी स्नैक्स अच्छे नहीं बनेंगे, पिच पिच टाइप में होंगे, यानी कि सॉफ्ट बनेंगे। तो इसीलिए आप यहाँ पे ध्यान रखें कि आपको जो डो लगाना है थोड़ा टाइट ही लगाना है। इसे अच्छे से हम गूँध लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं गूँधना है। आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा नहीं गूँधा है, इसे बस इकट्ठा कर लिया है, देख सकते हैं। तो इसे ढक के हम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे, आप तुरंत भी बना सकते हैं इसे। और इसे फिर से एक बार गूँथ लेंगे और उसके बाद से इसके हम चार पार्ट करेंगे, चार भागों में बांट देंगे, तभी ना चारों डिजाइंस अलग अलग बनाएंगे हम। तो ये मैंने चार भागों में बांट लिया है, देख सकते हैं। और इसके एक बॉल्स बनाएंगे, उसके बाद से बड़ी सी रोटी हम बना के तैयार करेंगे। तो बॉल्स बना लेते हैं इसके। मैंने आपको एक एक चीज़ बहुत अच्छे से दिखाई है, तो आप इजीली इस नमकीन को बना के ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने एक ले लिया है बॉल्स, उसको फैला लिया है और इसे बेल लेंगे।
यहाँ पे सबसे पहले हम काजू शेप वाला डिजाइंस बना के और रेडी करेंगे। तो इसके लिए थोड़ा सा आप मोटा रखें, देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने मोटा ही रखा है। पहला पार्ट कट करके निकाल दे ताकि अच्छे शेप आए। और ये देखिए मैंने यहाँ पे एक ढक्कन लिया, आप किसी भी चीज़ का ढक्कन ले सकते हैं और इसे आधे आधे पे कट करेगा। पूरा कट करेंगे तो गोली निकल जाएगा, इसीलिए आधे आधे पे कट करेंगे तो आपको ये काजू शेप मिल जाएगा। देखिए, या फिर अर्धकार चंद्र जो होते हैं उससे वो शेप बोल सकते हैं आप। ये देखिए बहुत इजीली है और देखने में भी ये शेप जो है काफ़ी अच्छा लगता है, बाज़ार की तरह एकदम लुक आता है इसका, देख सकते हैं। इसे हम सीधा कट करते जाएंगे। देखिए मैं आपको एकदम धीरे दिखा रही हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आए कि कैसे आपको कट करना है। ये देखिए आधे आधे पे कट करना है। अगर आपको थोड़ा सा चौड़ा चाहिए तो आप थोड़ी सी उसकी दूरी जो है बढ़ा दें। ये देखिए थोड़ी सी दूरी मैंने बढ़ा दी है। ऐसे अपने सारे अर्धचंद्र को कट करके और निकाल लेंगे, या फिर काजू कह सकते हैं। काजू तो नहीं दिख रहा है, लेकिन ऐसे ही मैंने सारे कट कर लिया। और जो एक्स्ट्रा आटा है, फिर जो आटा हमने रखा है उसी में मिक्स करके और दूसरा भी हम तैयार कर लेंगे। तो इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। और ये ये मत सोचिएगा कि चिपक रहा है तो इसका शेप ख़राब हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने इकट्ठे ही रख लिया है। और दूसरा भी वैसे ही हम रोल कर लेंगे जैसे कि पहले रोल किया है। और इसे साइड से किनारी जो है निकाल देंगे ताकि बढ़िया शेप आए इसका। देखिए साइड से मैंने सारे हटा दिए हैं, ये देखिए इधर का भी हटा दिया और पतला पतला हम कट कर लेंगे। ये देखिए बहुत इजी है। ये हम बर्फ़ी वाला शेप बना रहे हैं, kachari भी बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसे थोड़ा सा तिरछा कर लेंगे और उसके बाद से बर्फ़ी आकार में इसे कट कर लेंगे। ये देखिए जितने छोटे बड़े आपको रखना है उसके हिसाब से आप कट करें। अगर आपको छोटा पसंद है तो छोटे छोटे जो स्टेप्स हैं वो कट करें, और अगर आपको बड़ा पसंद है तो थोड़े बड़े बड़े बना भी सकते हैं। और इसे चाकू से ही ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए आप हाथों से भी कर सकते हैं, चाकू से ज़्यादा जल्दी हो जाता है। तो इसे निकाल लेंगे और उसी प्लेट में इसे भी हम निकाल के और रख लेंगे। बिल्कुल भी बिगड़ने का चांस नहीं है इसका। और ये जो तीसरा जो बॉल्स था उसके हम छोटे छोटे ऐसे बॉल्स बना लेंगे matthi बनाने के लिए। और matthi से ही हम दो तरह के डिजाइंस बना के और तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे थोड़ा सा चौड़ा कर लिया है हाथों से ही। ये देखिए ऐसे हम सारे अपने थोड़े से हाथों से प्रेस कर देंगे, गोल शेप आ जाएगा इसमें अच्छा सा, देख सकते हैं। सब ऐसे ही हम हाथों से प्रेस करेंगे और उसके बाद से ऐसे थोड़े से अंगूठे से चारों तरफ थोड़ा सा पतला कर लेंगे। ये देखिए और सारे ऐसे ही करके हम रेडी कर लेंगे। उसके बाद से जो हमने ढक्कन लिया था उसी से बीच में कट कर लेंगे और जो बीच वाला पार्ट है उससे matthi बन जाएगा और जो साइड वाला पार्ट है उससे हम रिंग वाला स्नैक्स बना के रेडी करेंगे। ये देखिए बहुत सुंदर शेप आया है। ऐसे ही हम रिंग वाला भी बना लेंगे। एक से एक ही चीज़ में हमने दो तरह के डिजाइंस बना लिए हैं। इसमें आप फोक ले लें, फोक से प्रिक कर सकते हैं, फोक नहीं है तो ऐसे चाकू से भी आप इजीली कर सकते हैं, ताकि जब हम इसे तेल में डालें तो ये फूले ना।
ये देखिए, ऐसे ही अपने सारे मट्ठी को सही कर लेंगे। और उसके बाद से मैंने यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म कर लिया है पहले ही, और उसके बाद से हमने मीडियम फ्लेम कर दी है। पहले हाई फ्लेम पे मैंने गर्म कर लिया है, उसके बाद से मीडियम फ्लेम कर दी है और इसमें हमने जो बर्फ़ी सेप वाला नमकीन था उसे डाल दिया है। आप स्टार्ट में डालें तो छुए नहीं, अपने आप ये अलग हो जाएंगे जैसे जैसे पकेंगे। ये बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं। देख सकते हैं इस पर कलर भी आना स्टार्ट हो गया है और इसे ज़्यादा आप गोल्डन ना करें। ये देखिए, बस इतना ही आपको रखना है। बहुत अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है, इस पर बहुत ज़्यादा नहीं आया है, एकदम परफेक्ट है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा छन्नी में छान लेंगे, ऐसे हिला लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। ये देखिए, बहुत ज़्यादा तेल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है अपने अंदर। और ये जो हमारा बर्फ़ी वाला नमकीन है वो बन के रेडी हो चुका है और ये बहुत क्रंची है फ्रेंड्स, खाने में बहुत स्वादिष्ट है। ऐसे ही हम दूसरा वाला भी, यानी कि काजू सेप जो हमने दिया था वो भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, पहले मैंने डाल के छोड़ दिया है वैसे ही, उसके बाद से अपने अपने आप ये अलग हो जाते हैं एक दूसरे से। जैसे जैसे ये फ्राई होते हैं वैसे वैसे ये अलग हो जाते हैं। ये देखिए, और इसे बनाने में मिनिमम आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे और फटाफट ये बन के रेडी हो जाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, कलर भी बहुत प्यारा आया हुआ है, देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये देखिए, मैं पास से दिखा रही हूँ आपको। ऐसे ये सारा तैयार करके और निकाल लेंगे हम। ऐसे अपने रिंग्स वाले को भी डाल देंगे। ये देखिए, ये भी बहुत अच्छे लगते हैं देखने में भी और खाने में भी। सो फ्रेंड्स, ऐसे ही करके हम सारे अपने जो स्नैक्स है यानी कि नमकीन है वो बना के रेडी कर लेंगे। इस पे भी हम गोल्डन कलर आने देंगे। ये देखिए, देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और आप एक मिक्सचर से चार तरह के डिज़ाइंस बना के और रेडी कर सकते हैं। अगर आपको कोई और भी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और फ्रेंड्स, ये देखिए matthi, जिसे matthi बोलते हैं या कुछ भी बोलें, ये बहुत सारी चीज़ों से बन के रेडी होते हैं। आप गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं इसे और आप उड़द दाल से भी बना सकते हैं, मूंग दाल से भी बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों से बनता है ये matthi. ये देखिए, इस पर भी प्यारा कलर आ चुका है, तो इसे भी हम निकाल देंगे। और ये जो चारों तरह के डिज़ाइंस है नमकीनों की बना के मैंने आपको दिखा दी है। तो इस दिवाली होली आप बना के इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल बनाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली के साथ।